मैं सबसे पहले उत्तराखंड के सभी मातृशक्ति, पितृशक्ति, नौजवान साथी, बाल वृंदों को नमस्कार करता हूँ, प्रणाम करता हूँ, हार्दिक धन्यवाद और आशीर्वाद भी देता हूँ। मेरा प्रश्न, आपने जो प्रश्न मेरे से पूछा है, वो प्रश्न बहुत वाजिब है। इस उत्तराखंड को बने हुए अभी 21-22 वर्ष हुए हैं और उत्तराखंड पहले उत्तर प्रदेश कहलाता था, तो कभी ऐसा कोई किसी मुख्यमंत्री ने कदम नहीं उठाया जो भारतीय जनता पार्टी के मुख्यमंत्री ने कदम उठाया। त्रिवेंद्र सिंह रावत उनका नाम था और उन्होंने एक बोर्ड का गठन किया जिसमें ब्राह्मण और संतों को चपरासी और एक कर्मचारी बनाने की तैयारी की थी कि ब्राह्मण एक चपरासी के रूप में काम करेगा, वहाँ संत एक नौकर के रूप में काम करेगा, उसका कोई अधिकार नहीं रहेगा, न किसी प्रकार का कोई हक होगा। जो उनके मंदिर, मठ, पुजारी पूजा जो करते थे, बरसों से जो परंपराएं चली आ रही थी अनादिकाल से, उनको मिटाने के लिए भारतीय जनता पार्टी ने ये प्रयास किया। भारतीय जनता पार्टी के एक व्यक्ति ने प्रयास किया जिसको भारतीय जनता पार्टी ने फिर पद से मुक्त कर, भारतीय जनता पार्टी का पद से मुक्त होते ही कांग्रेस पार्टी ने ऐसा दबाव बनाया जिसमें हरीश रावत जी की मुख्य भूमिका थी और वैसे सभी प्रदेश के कांग्रेस वासियों की मुख्य भूमिका थी उसमें। सबने वहाँ ब्राह्मणों ने भी, साधु संतों ने भी, सबने दबाव बनाया। आखिरकार भाजपा को घुटने टेकने पड़े और जो हमारे अंतिम मुख्यमंत्री हैं अभी, जिन्हें मैं अंतिम ही कहूँगा क्योंकि चला चली की बेला है, अब उनके जाने की तैयारी है, उन्होंने उस बोर्ड को बोर्ड को भंग कर दिया और ब्राह्मणों की, साधु संतों की इसमें विजय हुई है। तो मेरा साधु संतों से, मैं भी एक संत हूँ, वल्लभ संप्रदाय से हूँ, दिगंबर अखाड़े से हूँ मैं, मैं भी मैं सभी साधु संतों से, ब्राह्मणों से अपील करूँगा कि ये आपकी विजय किसके माध्यम से हुई? कांग्रेस के माध्यम से। तो कांग्रेस के पक्ष में आप मतदान करें, कांग्रेस को जिताएं और ऐसी कल्पना करें कि आने वाले समय में हमारे जो भावी मुख्यमंत्री हैं उनसे ऐसी अपेक्षा रखें कि वो इस बोर्ड को दोबारा से न बनाने का प्रयास करें और कभी जीवन में ये बोर्ड बने ना, क्योंकि ये हक छिन जाता है। ब्राह्मणों का अधिकार पुजारी बनने का है, पूजा करने का है, ब्राह्मण अग्रज है, इस भूमि का भूमिपुत्र कहलाता है। संत एक ऐसी परंपरा है कि वो अनादिकाल से चली आ रही है, तो इसको मिटाने का जो प्रयास करेगा वो इस देश से ही क्या, इस राष्ट्र से ही मिट जाएगा।